ठंड का मौसम आ गया है और हरी सब्जियां भी एकदम ताज़ी ताज़ी मिलने लगी हैं। तो चलिए बनाते हैं नए मौसम में नए तरीके से नई सब्जियां। एकदम नए तरीके से बनाएंगे आलू गोभी मटर की सब्जियां, जिसे भी आप खिलाएंगे आपकी तारीफ़ ज़रूर करेंगे। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Deshi Various Food में। सब्जी में यूज़ होने वाले Ingredients देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक गोभी लिया है, उसको गर्म पानी और नमक में कट करके डाल दिया है। इससे क्या होता है कि जो भी गोभी का कीड़ा वगैरह होता है ना, वो निकल जाता है। फिर एक बाउल में मैंने छिला हुआ मटर लिया है, नए आलू हैं उसको मैंने ऐसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है क्योंकि नए आलू गलने में थोड़ा सा टाइम लगाते हैं। फिर एक जार ले ले रही हूँ, इसमें मैंने डाल रहा है जीरा। ये धनिया पत्ता का डंठल है जिसे हम फेंक देते हैं, आप इसको मसाले में ऐड कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। कुछ लहसुन की कलियां हैं और यहाँ पर मैं जो भी स्पाइसेस ऐड कर रही हूँ वो हरी मिर्च का स्पाइसेस हैं, आप चाहें तो रेड चिली भी यूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने अदरक लिया है, पाँच छः ठो गोल की जिसे हम काली मिर्च भी कहते हैं, और आधा टुकड़ा बड़ी इलायची का लिया है। अब इसका मैं एक फ़ाइन सा पेस्ट बना लूँगी। फ़ाइन सा पेस्ट बनाने के बाद मैं इसमें मटर डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं तीन मुट्ठी के करीब मटर डाल रही हूँ और इसका ना एक दरदरा सा पेस्ट बनाना ताकि जो मटर है ना वो खड़ा रहे, इसलिए पहले मसाला पीस लीजिए, उसके बाद आप मटर डाल दीजिए। इस तरह से ये हमारा मसाला रेडी है। प्लेट में फ़ोरन है जैसे तेज पत्ता, दालचीनी, जीरा, मेथी के दाने, बड़ी इलायची, लौंग और एक यहाँ पर मैंने तीन चार लहसुन को ऐसे चॉप्ड कर लिया है। ये एक टमाटर है, इसको मैं बाद में चॉप कर लूँगी। थोड़ा सा हींग है, दो ठो प्याज को मैं बारीक चॉप कर ली हूँ और एक लाल मिर्ची है। गैस के ऊपर कढ़ाई रख लिया है। कढ़ाई जब गर्म हो गया था तब मैंने सरसों का तेल डाल दिया है। आप चाहे तो कोई भी Cooking oil डाल सकते हैं। जब तेल गर्म हो गया था तब मैं उसमें जो कट किया हुआ गोभी था उसको अच्छे से वॉश कर ली थी, उसके बाद उसको डाल दे रही हूँ। अच्छे से चलाने के बाद दो तीन मिनट बाद मैं उसको ढक दे रही हूँ। ढकने के बाद उसमें हल्दी नमक डालकर मैं उसको फिर से चलाकर ढक दे रही हूँ। यहाँ पर जो गोभी है उसको अच्छा ब्राउन होने तक फ्राई करना है और हमारा गोभी भी अच्छा ब्राउन हो गया है तो अब मैं उसको एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। फिर मैं उसी तेल में थोड़ा सा गर्म होने दे रही हूँ। फिर जो कट किया हुआ आलू था उसको डाल रही हूँ, उसको भी इसी प्रोसेस के साथ चला ले रही हूँ, फिर ढक दे रही हूँ। फिर थोड़ी देर बाद मैं यहाँ पर हल्का सा हल्दी और नमक डाल रही हूँ। सब्जी में पहले हल्दी और नमक थोड़ा सा डालने से क्या होता है कि जो जब आप सब्जी बनाते हैं ना तब उसके अंदर प्रॉपर हल्दी और नमक चला जाता है, ऐसे सिट्ठा टाइप से नहीं लगता है। तो यहाँ पर जो आलू है वो भी अच्छे से लाल भुंजा गया है, तो अब मैं उसको भी निकाल ले रही हूँ। फिर उसी कढ़ाई में मैं थोड़ा सा और तेल ऐड कर रही हूँ और उसमें मैं जब तेल अच्छा गर्म हो गया था, यहाँ पर तेल है ना उसको बहुत अच्छे से गर्म कीजिएगा। जब तेल अच्छा गर्म हो गया था तब मैं गैस बंद कर दी थी और उसके बाद जितने भी फ़ोरन मैंने इकट्ठा किए हैं उसको डाल दे रही हूँ। यहाँ पर प्याज डालने के बाद प्याज को मैं ढक दे रही हूँ गोल्डन ब्राउन कलर होने तक।
प्याज अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है तो अब मैं जो पिसा हुआ मसाला था उसको ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छे से चलाने के बाद मैं इसमें स्पाइसेस ऐड कर रही हूँ, जैसे हल्दी, नमक और कश्मीरी मिर्च। कश्मीरी मिर्च मैंने सिर्फ कलर के लिए यूज़ किया है। सब्जी में तीखापन के लिए मैंने सिर्फ हरा मिर्ची का यूज़ किया है। आप चाहें तो लाल मिर्ची भी यूज़ कर सकते हैं। दस मिनट बाद मसाला जो है वो हल्का सा भुंजा गया था, तब मैं उसमें ऐड करूँगी एक टमाटर जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है और उसी के साथ धनिया पत्ता। इन सबको अच्छे से चलाकर टमाटर पकने के लिए मैं छोड़ दूँगी इसको पाँच मिनट के लिए। मसाला को पीसते समय हमने कच्चा मटर का यूज़ किया था, इसलिए एक बात का ध्यान रखिएगा कि मसाला डालने से पहले आप कढ़ाई और तेल को बहुत ही अच्छे से गर्म कर लीजिएगा। इससे क्या होता है कि जो मसाला है ना वो बहुत ज़्यादा चिपकेगा नहीं। यहाँ पर जो मसाला है वो 90% के करीब कुक हो गया था, तब मैं इसमें मटर, आलू गोभी जो फ्राई किया हुआ था वो और मसाला जले ना इसलिए थोड़ा सा पानी डालकर ढक दे रही हूँ। पाँच मिनट बाद मैं इसको एक बार चेक कर ले रही हूँ, कहीं आलू गोभी कच्चा तो नहीं है। यहाँ पर जो आलू गोभी है वो हल्का कच्चा है, तो मैं इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड करके इसको पाँच मिनट के लिए पकने दे रही हूँ। अगर आपको तरी वाली सब्जी बनाना है तो आप पहले सब्जी को अच्छे से पका लीजिए। पानी डाल के खौला कर सब्जी को मत पकाइएगा, उसमें टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता है जितना आप पहले सब्जी को पका लीजिएगा। फिर उसके बाद एक बॉयल आने तक का बस वेट कीजिएगा पानी में। यहाँ पर जो सब्जी है वो पाँच मिनट बाद बहुत ही अच्छे से पक गया है, तो अब मैं उसको अच्छे से चला ले रही हूँ और उसमें पानी ऐड कर ले रही हूँ। आप चाहें तो सूखी सब्जी को भी इस तरह से सर्व कर सकते हैं, पर यहाँ पर तरी वाला सब्जी बन रहा है इसलिए मैं यहाँ पर डेढ़ गिलास के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। एक उबाल आने का वेट करना है। यहाँ पर सब्जी में अच्छे से एक उबाल आ गया है तो मैं इसमें आधा चम्मच के करीब शुद्ध देसी घी डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से घी डालने के बाद मैं अब इसको बंद कर दे रही हूँ पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद हमारा सब्जी बन के तैयार हो गया है। सब्जी का जो ग्रेवी है उसको आप थोड़ा सा पतला रखिएगा, क्योंकि सब्जी जैसे जैसे ठंडा होगा सब्जी में गाढ़ापन आते जाएगा। यहाँ पर जो सब्जी है उसका कलर बहुत ही अच्छा आया है और सब्जी का थिकनेस भी बहुत ही अच्छा है। तो आप भी इस रेसिपी के साथ अपने घर में ये सब्जी ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा कि आपको ये सब्जी कैसा लगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।